तो आज मैं फिर से आपके सामने कुछ इन्पोर्टन्स कंपानी के अपडेट सेयर करने वाला हूँ तो इस वीडियो को पूरा लास तक देखिएगा और अभी तक अपने चनल को सब्सक्रेब नहीं किया तो जूरू कर लिजेगा तो चलो देख लेते कौन सा कौन सा कंपानी ह का लोगता हैं तो कंपानी के लिज्यो को पर आचुगे हैं तो कंपानी के क इस तरह के से हुआ। चलो एक बर अपके साथ शैर कर लेता हूँ कई हद तक company का net profit बढ़ता हो देखनों को मिले अभी net profit कितना हुआ देखिए 440 से लेकर 264 तो आप कहेंगे sir आप तो बता रहे थे कि company का बहुत जबदस profit हुआ कहा पर profit हुआ company 440 से तो 260 हो गया तो company का तो profit 50% भी नहीं हुआ तो आप क्यों बता रहे थे कि company का profit जबदस्त है हाँ अभी भी बता रहे हुआ company का profit जबदस्त है आप खुद ही देख लिजए operating profit अगर देखा जाए 114 से लेकर 347 चा 44% से लेकर 52% मतलग best तरीके से operating profit margin यह पर देखने को मिले है उसी हिसाब से बात किया जाए तो profit एक्सटा कहा से हुआ actually company का आदास income से profit हुआ अभी देखे आदास income तो हर टाइम में नहीं होगा हर साल में company के हर quarter's में company का आदास income बढ़ेगा ऐसे बिल्कु नहीं क्योंकि आदास income में तब होता है जैसे मानके चलिए आपका एक business चला है और उस business में बहुत मतलब आपका एक properties है business में मानके चलिए एक go down खरित के रखे थे तो उस go down का कोई जूरूत नहीं है तो उसको आपने बेज दिया उससे जो पैसा है आप तो actually आपके लिए profit है तो उसके लिए आदास income है तो वो ही income आपके profit and loss में दिखा जाएगा तो इसी कारण के बज़े से company के उपर profit जादा पिछले बार देखने को मिला तो जो लोग मुझे comments कर रहा था कि sir profit खराब हो गया result खराब हो गया तो इसके लिए बता दो result में कोई भी खराबी नहीं है ठीक ठाकी है company ठीक ठाकी result किया अभी company के उपर investor के क्या रहा है देखिए एक time DS ने इस company के उपर भरोसा नहीं किये थे एक time FS ने भी इस company के उपर भरोसा नहीं किये थे अभी आदास का मतलब कुछ अलग-अलग government संगस्ताई भी हो सकते है private संगस्ताई भी हो सकते है सब कुछ मिलकर 22% के असपर holdings देखनों को मिला तो overall जो situation है इस situation के हिसाब से बात करूँ company को पर जब अदस एक company को उपर growth जो है बढ़ता हो देखनों को मिले और अच्छा खासा company के उपर journey आपर देखनों को मिला जो journey company को एक best तरीके से आगे बढ़ाने के लिए काफी है एक best तरीके से journey करने के लिए काफी है तो बागी इस BSC NST के उपर एक ही बात कहूँगा कि मैं इस company के उपर trust build करता हूँ आप किस तरीके से सोचते है जो रूख comments करना यह कि जिस company के उपर मैंने एक range के basis में एक NTS मुझे मिला था उस basis में मैं continue करूँगा और यहापे मुझे एक buying का भी range मिले आप देख सकते हैं continuously यहापे buying का candle मिले और continuously एक दो तीन चार पांच छे साथ साथ के साथ buying candle मिले जिसको कुल मिला कर 32% का range बने और इस range के उपर यहापे company के उपर NTS भी हो चुके है और उसके बाद company उपर जाने के बाद नीचे भी आ रहा है मुझे लगता है यहाँ से फिर से वो correction हो सकते है इससे वो reversal कर सकते है बाकी आपके क्या opinion है इस company के उपर जोरू comments करना तो next company उसका नामे Excite Industries Limited तो finally Excite के उपर भी quarterly result आ चुके है तो quarterly result जो आया है वो किस तरह के से है चलो एक बाद देख लेते है 4200 क्रोड से 4400 क्रोड बने और ER peer basis and quarter quarter basis दोनों में ही company का जो sales का growth है वो बहुत strong तरीके से sales का growth देखने को मिले अभी expense मिठाने के बाद company का net profit है वो बहुत सांदर देखने को मिला जैसे आप देखेंगे 202 क्रोड, 224 क्रोड, अभी 221 क्रोड मतलब company हर साल में खुद का net profit जो है बढ़ाते चले गए, एक अलग level का net profit करता चला गया तो मैं यह नहीं कहूंगे कि company का profit बहुत खराब होगा है ऐसे नहीं कहूंगा कि company profit खराब किया हाँ, पिछले सालों के तुना से छोटा मोटा profit correction हुआ और पिछले quarter के तुना से obviously profit ज़ादा हुआ तो overall company के salver के data देखू, तो sales का जो data है, last till two month last till two month का मतलब क्या है last 12 month, इस month से लेकर last 12 month तक company का total sales है 11%, जो last three years को bid नहीं कर पाए, और net profit के बारे बाद कर दो person के आसपास profit हुआ करता था, last 12 months में company 4% का profit किया, मतलब profit में थोड़ा सा journey हापे company का positive देखने को मिला, साइद इसलिए company भागते चले जा रहे, और company इसलिए, साइद सालों में 88% का return भी दिया है, company जब अदस return of equity के वो maintain कर है, last year में थोड़ा सक कम हुआ, बाकि इस company के उपर, अगर मैं investor के हिसाब से देखू, तो इस investor के हिसाब से अगर आप देखेंगे, तो company के उपर, mutual fund भी खुद के holding बढ़ा चुक है, साड़े 7% से, साड़े 12% और FIS के पास 10% holding था, वो बढ़के साड़े 13% हो चुके है, बैस तरीके से आपे holdings बढ़े है, उसलिए साब से बात करूँ, तो X-side के जो आपडेट है, वो मैं आपको बता दू, आप देख सकते हैं, X-side industries, consolidated जो net profit है, decline, तो obviously decline दिखेगा, क्योंकि year of year basis में तो company के decline है, quarter of quarter basis में company का profit अच्छा हुआ, मगर year basis में अच्छा नहीं हुआ, तो इसके मतलब जो estimate किया गया था, उस estimate को missing कर चुके है, और एही कारण के बज़े से share में कुछी दिनों से एक correction देखना को मिला है, तो आपको सोचना पढ़ेगा, कि किसी भी companies के उपर जब भी आप काम करने के लिए जाएंगे, तो आपको सारे चीज़ों को सोच कर observe करके काम करना पड़ेगा, अभी देखिए यहापे दो buying candle का range बने, मुझे कुछ दोस्तों ने comments भी किया, कि सर इस range के उपर कोई भी आप decision लेने वाला है, विलकुन नहीं क्योंकि यहापे जो total दो buying candle का range बने, उसका range निकल का मुझे तो चाहिए 20% के उपर, कि आपर 20% बना नहीं, तो मैं इसलिए strategies को use नहीं करूंगा, तो फिलाल के लिए मेरा इस company के पर कोई भी कुछ नया patterns देखने को नहीं मिला, टेक्निकली, तो इसलिए मैं इस company के उपर अभी आवर्ट करकर चलूंगा, तो next जो company उसके बारे में बात कर, उसके नामे infosys limited, finally infosys का क्या हालत है, वो एक बास चलो, मैं आपको दिखा देता हूँ, तेकि infosys को जब मुझे एक patterns मिला था, कुछ इस तरीके से, sorry, कुछ इस तरीके से cup with handle patterns मिला, पहले cup बने, उसके बाद handle button बने, breakout हुआ, retest किया, और retest कहाँ पर किया, जो इसका strongly support है, strongly support है, क्यों support है, यह कि दिखिया, आज से company bounce back किया, फिर से इस level में support लिया, उपर गया, फिर से support लिया, फिर से उपर गया, फिर से support लिया, तो इसी support level में बार बार वो retest किया, तो इस support level को ब्रेक नहीं कर पा तो company के जो ग्लोबाली market में इंपेक्ट आया, US market से इंपेक्ट आया, उसका directly IT सेक्टर में सबसे ज़्यदा पड़ता है, क्योंकि कोई भी US market से कोई भी negative news आये, तो उसका directly एक negative sentiment IT सेक्टर को बहुत देखने को मिल जाते हैं, तो मुझे लगता है, जो situation बने है, उस situation के basis में company म अच्छा खासा journey आपर देखने को मिल सकता है, बाकि आपके खेरा है, जो मुझे comments करके बताना, क्योंकि सारे जो updates है, वो आपके साथ इसलिए share करता हूँ, क्योंकि आपको company के बारे में ज्यादा से ज्यादा जानकारी मिले, और कोई भी news होता है, तो वो भी मैं आपके pressurize है, वो pressurize clear होने में फ्रफाए सा time लगेगा, क्योंकि pressure on start है, जब से बेखाजे तो Russia के साथ, जब से मतलब आपको, Russia के साथ जब से Israel का जूद स्टार्ड हो गया था, तब से लेकर could oil का prize भी बढ़ गये थे, और उस कारण के basis में global market में सबसे ज़्यादा IT सेक्टर के प और पॉजिटिव इसलिए हो कि के कमपणी को फॉर इंवेस्टर कोई भी सिच्योशन में खुद के स्टेक को नहीं बेचा हाँ आप कहेंगे सर थर्टी सिक्स परसंट का होल्डिंग तो एफएस के पास था अभी तो थर्टी टू परसंट है तो आप बोल रहे हैं कि इंस्ट् दरी किया है अगर यहाँ पर पॉब्लिक का होल्डिंग बढ़ता हुआ देखने को मिलता तो कुछ अलग दीसे सेंट बनता तो पॉब्लिक का तो होल्डिंग सेम टू सेम है तो मुझे लगता है जो सिच्योशन बना है जो कमपणी को बूश्ट करने के लिए काफी है आगे इस कमपणी के आफडेट ही है कि कमपणी जल से जल आपको बोनस देने जा रहा है हर दो के बदल एक से हर कमपणी आपको आज के दिन देने वाले थे तो जो लोगों को बोनस पाना चाहिए था उस लोगों को बोनस मिला के नहीं मिला चुरू मुझे कमेंट्स करके बता सकत आपको free of cost इस YouTube चैनल के मात्तम से ही सीखाता रहता हो अगर आपको सीखना है तो continue करिए अगर आपको खुद को पता है खुद का knowledge है तो आपके इसाब से काम करिए तो मिलते नेक्स पीडियो में तब तक के लिए धन्यबाद